Experience West Indies prove too much for England. Batting करते हुए 204 रन बनाए। जेसन होल्डर ने छह खिलाड़ियों को शिकार किया, जॉसन गैब्रियल ने चार। जवाब में West Indies 318 रन बना सकी पहली इनिंग्स के अंदर और एक रन की लीड दी। तेरह रन बनाए 200 रन का टारगेट था West Indies को। West Indies 200 रन का टारगेट छह विकेटों के नुकसान पे हासिल कर लिया और कैम्बल ने कमाल की पचानवे रन की बारी खेली। अगला सेगमेंट है टीम Toe Crusher. तो हमारे इस मैच की टीम Toe Crusher है West Indies. आइए उनके बारे में बात करते हैं। West Indies के फैब फोर बने हैं इस मैच के जेसन होल्डर, गैब्रियल केमारो, जोसेफ। इन्होंने क्या कमाल की स्विंग बॉलिंग की पहली इनिंग्स में भी और दूसरी इनिंग्स में भी। बात करें जेसन गैब्रियल की, जिन्होंने चार शिकार किए पहले इन्होंने Roy Burns, James Sibley, John Denly और जेम्स एंडरसन की इन्होंने विकेटें ली। गैब्रियल ने क्या कमाल बॉलिंग की, in swing, out swing, bouncer से भी काफ़ी तंग किया और बहुत प्लान करके बॉलिंग की दोनों इनिंग्स में। गैब्रियल वेल डन। जोसेफ ने भी दो विकेटें ली दूसरी इनिंग में और ये पार्टनरशिप ब्रेकर साबित हुए। इन्होंने जैक ट्रेवल और जॉस बटलर की विकेट ली दूसरी इनिंग्स में। जेसन होल्डर ने आठ शिकार की और पहली इनिंग्स में तो उन्होंने निहायत ही खूबसूरत बॉलिंग करते हुए छह विकेटें ली, सीमिंग कंडीशंस को यूज़ किया, कप्तानी भी की जेसन होल्डर ने। वाह वाह, वेल डन। चलते हैं अपनी Team Bouncer की तरफ। तो हमारी इस मैच की Team Bouncer हैं इंग्लैंड। इंग्लैंड की बैटिंग बहुत ही मायूस कुन रही दोनों इनिंग्स के अंदर और बॉलिंग में वो कुछ खातिर ख्वाह परफॉर्मेंस नहीं कर सके। इंग्लैंड की काफ़ी बैटिंग काफ़ी रस्टी साबित हुई, उसमें काफ़ी नए नाम थे जिसकी वजह से इनएक्सपीरियंस होने की वजह से टीम खातिर ख्वाह परफॉर्मेंस नहीं दे सकी। West Indies ने इंग्लैंड की पूरी बैटिंग लाइन आप बाउंस आउट कर दी दोनों इनिंग्स के अंदर, दस दस खिलाड़ियों को आउट किया और क्या ही शानदार प्रदर्शन रहा West Indies का इस मैच में। Ben Stokes ने बॉलिंग तो काफ़ी अच्छी कराई, लेकिन उनके बाकी बॉलर जिनमें आर्चर और मार्क वुड ने पहली इनिंग में मददगार पहली इनिंग में मददगार साबित नहीं हुए। Top five moments of the match में है सबसे पहले बारिश, क्योंकि इसने स्पॉइल किया डे वन। दो पर है जेसन होल्डर की छह विकेटें पहली इनिंग्स के अंदर। मैच बनाया नंबर थ्री पे West Indies की 114 रन की लीड ने। की पांच विकेटें नंबर चार पर, जिसने मैच का नक्शा ही बदल डाला। के मैच विनिंग पचानवे रन में नंबर पांच पर। Player of the match बने शेनियन गैब्रियल मैच में नौ विकेटें लेकर।